तो आजकल ना एक ट्रेंड बन गया है कि हर चीज के नाम के आगे GAMING लगा दो, जिससे उसका प्राइस भी बढ़ जाएगा और उसकी हाइप भी क्रिएट हो जाएगी। एंड आज की इस वीडियो में हम यही चेकआउट करने वाले हैं कि क्या जो CHEAP keyboards होते हैं, जो बिल्कुल बेसिक से मेम्ब्रेन वाले कीबोर्ड्स होते हैं, उनसे भी हम GAMING कर सकते हैं और प्रो बन सकते हैं, या फिर GAMING करने के लिए फैंसी मैकेनिकल RGB का तड़का वाले कीबोर्ड्स ही होने चाहिए। फिलहाल आज की इस वीडियो के अंदर मैं चेकआउट कर रहा हूँ Amkette की तरफ से आने वाला Xcite Pro नाम का कीबोर्ड। एक बहुत ही बेसिक एंट्री लेवल कीबोर्ड है जो कि एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है। और अगर आप लोग इसके बॉक्स के ऊपर नजर डालोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि WASD और यहाँ पर जो एरो कीज हैं वो डिफरेंट कलर कोडेड है। कहीं ना कहीं ये गेमर्स को टारगेट किया हुआ है। बॉक्स के ऊपर जो प्राइस मेंशन है वो है फाइव हंड्रेड सिक्सटी रुपीज, पांच सौ साठ रुपए। इस तरीके से कुछ अनबॉक्स हो जाता है। बहुत ही पतला सा बबल रैप है इसके ऊपर। बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं मिलता है तो उसको प्लीज साइड कर देते हैं। फर्स्ट इंप्रेशंस की बात करूं तो आप लोगों को हाथ में पकड़ते ही समझ आ जाएगा कि ये काफी चीप प्रोडक्ट है। जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो काफी चीप लगती है। मेरे पास यहाँ पर रॉयल क्लच का मैकेनिकल कीबोर्ड है और इसको उठाते ही इमीडिएटली कोई भी बता सकता है कि ये काफी प्रीमियम, काफी हेफ्टी प्रोडक्ट है। मैं सच बता रहा हूँ, इसको मैंने थोड़ा सा भी दम लगाकर ट्विस्ट कर दिया ना तो ये आधा हो जाएगा बीच में से। एंड ये एक यूएसबी कीबोर्ड है, बट वायर की जो क्वालिटी है वो बहुत फ्लिमजी है। बिल्ड क्वालिटी वाइज मैं इसको रेट करूंगा दस में से साढ़े चार। इसके ऊपर आप लोगों को डेडिकेटेड मीडिया कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं दोनों साइड्स पर। फटाफट से इसके की प्रेस की आवाज सुनाता हूं आप लोगों को। कीबोर्ड को टिल्ट करने के लिए आप इन हाइट एडजस्टर्स का भी यूज कर सकते हो। अब फटाफट से मैं इसको साइड रखता हूं एंड इस वाले यूएसबी कीबोर्ड को प्लग करता हूं। मुझे पता है हैबिट है इस वाले कीबोर्ड को मूव करने के लिए थोड़ा सा दम लगाने की, एंड मैंने इसको दम लगा के मूव किया, एकदम आगे खिसक गया। बाकी अगर मैं कीज की बात करूं तो ये एक बहुत ही जेनरिक सा, बहुत ही नॉर्मल सा कीबोर्ड है और उसके ऊपर तीन लाइट्स भी आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है, नम लॉक, कैप्स लॉक और स्क्रोल लॉक। ऑल्दो इसका फ्रेम मैट फिनिश वाला है, ये चीज मुझे अच्छी लगी। इसकी वजह से अगर आप लोग इसको अपने सेटअप के अंदर इंक्लूड करते भी हो तो भी ये बहुत चीप नहीं लगेगा टू बी ऑनेस्ट। ये जो मीडिया कंट्रोल्स की वजह से इसकी एजेस की जो ये शेप आ रखी है बड़ी प्यारी सी, एंड ये प्रिज्म कट वाला आगे जो डिजाइन है ये मुझे काफी सही लग रहा है। इसकी लुक्स के लिए मैं इसको दस में से सात नंबर दूंगा। फटाफट से कुछ टाइप करके देख लेते हैं एंड एक बार मैं आप लोगों के साथ अपना टाइपिंग एक्सपीरियंस भी शेयर करता हूँ। Subscribe to tech Khurana. Although जैसा मैंने बोला, अगर मैं सिर्फ साउंड्स की बात करता हूं या फिर की ट्रैवल की बात करता हूं तो बहुत सेटिस्फाइंग एक्सपीरियंस तो नहीं है। एक बार इससे भी कंपेयर करके देख लेते हैं। इमीडिएटली जो साउंड एक्सपीरियंस है ना वो बहुत बेटर लगता है मैकेनिकल keyboards का। और अगर मैं इसके टाइपिंग एक्सपीरियंस के लिए इसको मार्क्स देना चाहूं, जिसके अंदर इंक्लूडेड होगा की ट्रैवल और की साउंड सब कुछ, तो मैं दूंगा इसको पांच नंबर दस में से। अब है फाइनल टेस्ट की बारी, gaming keyboard की तरह हम इसको यूज कर सकते हैं या फिर नहीं। तो फटाफट से थोड़ी सी गेम्स खेल कर देखते हैं। राइट ऑफ the bat मैं ये इजीली बोल सकता हूं कि मैकेनिकल कीबोर्ड के कंपैरिजन में जो ये वाला है मेरे पास रॉयल क्लच का, एंड आप ये देख सकते हो कितना थिक है, एंड ये वाला उसके सामने कितना ज्यादा थिन है, कितना पतला है।
तो सीरियसली मैं ये बोल सकता हूँ कि जो कंफर्ट लेवल है ना वो इसी में ज्यादा फील हो रहा है मुझे, क्योंकि मेरी रिस्ट को बहुत ज्यादा एंगल पर टिल्ट नहीं होना पड़ रहा है। एकदम नेचुरल सी फीलिंग है, नेचुरल एर्गोनॉमिक्स सा एंगल है मेरी रिस्ट का, आप देख सकते हो इस वाले कैमरा के अंदर। जो मैकेनिकल कीबोर्ड की क्लिक्स वाली साउंड होती है जो बहुत सेटिस्फाइंग लगती है, वो आप लोगों को तो सुनाई देगी ही नहीं, क्योंकि आपने इतने बड़े से ईयरफोन्स हेडफोन्स वगैरह पहन रखे होते हैं, हमें तो सुनाई देगी नहीं, व्यूअर्स को अलग से अनॉय करेगी। हाँ, बस एक दिक्कत मैं बोल सकता हूँ कि क्योंकि इसकी क्वालिटी इतनी चीप है, बहुत प्रीमियम प्रोडक्ट नहीं है, तो ये बहुत लंबे टाइम तक चलेगा नहीं, ये मैं पक्का बोल सकता हूं। और अगर आप लोग कोई ऐसी गेम खेल रहे हो जिसमें आप रेज कर जाओ और कीबोर्ड में मारो तो भाई एक ही बारी में कीबोर्ड टूट जाएगा। बस थोड़ी सी सीएसगो भी खेल के देख ली जाए। Let's go, friendly fire. ओ भाई GAMING के मामले में मैं इसको स्कोर देना चाहूंगा अ सॉलिड 9 आउट ऑफ 10। वैसे आप लोगों को ये तो समझ आ ही गया होगा कि मुझे वायरलेस कंपोनेंट ज्यादा पसंद है वायर्ड की बजाय, बट इसके बारे में मुझे ये चीज अच्छी लगी कि जो ये वायर है ये साइड से निकल रही है और आपके ओवरऑल डेस्क को भी थोड़ा सा नीट एंड क्लीन रखने में हेल्प करेगी। लेफ्ट हैंड साइड में सबसे जो ऊपर बटन है वो है ईमेल का, तो इसको दबाते हैं एंड यहाँ पर आप लोग आउटलुक खोल सकते हो डायरेक्टली। उसके बाद जो होम बटन है उसको दबाने पर आपका ब्राउजर खुल जाता है। ओके, इस वाले बटन से डायरेक्टली आप अपना एक्सप्लोरर खोल सकते हो। इससे कैलकुलेटर, राइट हैंड साइड में जो कीज हैं इससे आप वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हो। प्ले पॉज अगर मैं दबा रहा हूं तो बिल्कुल यहाँ पर मैं इसको कंट्रोल कर पा रहा हूं। और अगर प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो की बात करें तो उस मामले में भी मैं इसको अ सॉलिड 8 आउट ऑफ 10 देना चाहूंगा, क्योंकि इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर ये एडिशनल फीचर्स मिलना थोड़ा मुश्किल है। सो, इतने था आज की वीडियो के लिए। अगर आप लोगों को ये कीबोर्ड खरीदना है तो अमेजॉन के एफिलिएट लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे एंड उसके साथ मैं और भी keyboards के लिंक्स छोड़ दूंगा जो आप लोगों को GAMING के लिए लेने चाहिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस।